Paneer butter masala बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी बना है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ चार टमाटर लिए हैं, दो प्याज, थोड़ा सा लहसुन, दो हरी मिर्च और थोड़े से काजू लिए हैं। सबसे पहले इन्हें हम डेढ़ चम्मच तेल में थोड़ा जीरे का तड़का दे के इन्हें पकाएँगे। इसके अंदर डालेंगे नमक और थोड़ा मगज़दाना, जो तरबूज का बीज होता है जिसे मगज़दाना बोलते हैं। पानी डालेंगे और इसे पाँच से सात मिनट पका लेंगे। मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे इसे। यहाँ पे ये पक गए हैं, अब इनका हम ठंडा करके पेस्ट बनाएँगे। यहाँ पेस्ट भी बन के रेडी है। तो अब हम कढ़ाई गरम करेंगे, इसके अंदर डालेंगे तीन से चार चम्मच बटर, खड़े गरम मसाले जिसमें काला इलायची, हरी इलायची, लौंग, दालचीनी, तेज़पत्ता, लाल मिर्च।
इनके फ्राई होते ही हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन पेस्ट।
हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। इस, इसे जलने नहीं देना है। बाकी इसके अंदर सारे पीसे हुए पेस्ट को डाल देंगे। मसालों में डालेंगे ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची, हल्दी मैंने डाल दिया था। अब इन्हें पका लेंगे हम, पाँच से सात मिनट पकाएँगे। यहाँ paneer तैयार कर लेंगे। paneer में डालेंगे हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा नमक डालकर इसे हम सेलो फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे paneer को हम फ्राई कर रहे हैं। ये paneer जो है रेडी है। अब यहाँ मसाले भून चुके हैं, इसके अंदर नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसमें हम पानी ऐड करेंगे। जैसा ग्रेवी रखना है उस हिसाब से पानी डाल लेंगे। मैं यहाँ पे ज़्यादा पतला ग्रेवी नहीं रख रही हूँ, यहाँ गाढ़ा ग्रेवी है। जैसे ही इसमें उबाल आएगा हम डालेंगे कसूरी मेथी और गरम मसाला। इसके बाद हम इसके अंदर paneer, ये फ्राई किए हुए paneer को डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट पकाएँगे। और इसमें हम डाल दे रहे हैं फ्रेश क्रीम, जो कि मैंने घर पे ही रेडी किया था। ये घर का क्रीम है, दूध के मलाई से को फेंट कर बनाया हुआ है। तो इसे डाल दिया। अब एक मिनट बाद इसको बंद कर देंगे और यहाँ पे जो हमारा paneer butter masala है वो बन के रेडी है। इसे गार्निश कर लेंगे फ्रेश क्रीम से और बटर से। तो आज की ये अगर रेसिपी, ये वाली रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें। And thanks for watching my video.